हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel S V N education zone में। दोस्तों, मेरे चैनल को आप लोग जो है सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोग को समय समय पर मिलती रहे। और वीडियो को पूरी देखिए, अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक शेयर भी ज़रूर करिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आपका चलिए स्टार्ट करते हैं आज की हम अपनी इस वीडियो को। हमारा जो वीडियो का टॉपिक है वो है सेल। सेल के बारे में दोस्तों जो इसका मेन इंट्रोडक्शन था वो मैंने इस वीडियो के फर्स्ट पार्ट में जो है डिस्कस कर लिया है। और आज जो हम डिस्कस करेंगे वो है कोशिका की संरचना और उसका प्रकरण, यानी कि structure of the cell. Cell के स्ट्रक्चर्स के बारे में यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। कोशिका की कार्य प्रणाली इस बात पर निर्भर करती है कि वह किस प्रकार की कोशिका है और शरीर में वह कहाँ स्थित है। इसके अंदर शरीर की वंशानुगत सामग्री होती है और ये कोशिकाएं अपनी प्रतियां बनाने में सक्षम होती हैं। यानी कि कोशिका के अगर हम प्रकरण की बात करें, उसके कार्यों की बात करें, तो वो जो है आपकी कोशिका के जो कार्य होते हैं वो किस बात पर निर्भर करते हैं, वो इस बात पर निर्भर करते हैं कि वो किस प्रकार की कोशिका है और कहाँ पर शरीर में स्थित है। यानी कि जैसा कि हमने आपको इस वीडियो के फर्स्ट पार्ट में ही बताया था कि कोशिका का जो आकार होता है वो अलग-अलग होता है। वो जो होता है आपका गोलाकार भी होता है, स्तंभाकार भी होता है, रोमयुक्त भी होता है, अंडाकार भी होता है, यानी कि और बहुभुजीय आकार के भी होते हैं। इनके आकार जो है अलग-अलग होते हैं और साइज़ भी इनके अलग-अलग होते हैं और शरीर में ये अलग-अलग स्थान पे पाए जाते हैं। तो जहाँ पर ये जिस, जिस स्थान पे पाए जाएंगे तो अलग-अलग स्थान पे पाए जाते हैं, तो यानी कि इनका कार्य भी अलग-अलग होगा और जो है अलग-अलग आकार के हैं, तो उनका कार्य जो है जो है जाहिर सी बात है वहाँ के आकार और स्थान को ध्यान में रख के इनके कार्य भी अलग-अलग होंगे। तो यानी कि जो कोशिकाओं का कार्य है वो आपका क्या होगा, उनके आकार पे और उनके शरीर में पाए जाने वाले स्थान पर जो है निर्भर करेगा। और कोशिकाओं का जो मेन खूबी होती है वो क्या होती है, वो कोशिकाएं अपनी जैसी प्रतियां बनाने में सक्षम होती हैं। यानी कि जो कोशिकाएं होती हैं, मैंने बताया था जब भी हमें चोट लगती है, कुछ हो जाता है, तो कोशिकाएं क्या करती हैं, वहाँ पर जो है एक नई कोशिका का निर्माण कर लेती हैं। कैसे कर लेती हैं, क्योंकि वो अपने जैसी प्रतियां फिर से तैयार कर लेती हैं। इसलिए जो है जब कोशिकाओं का नया निर्माण होता है तो सेम वो अपने जैसी प्रतियां को तैयार करने में सक्षम होती हैं। कोशिका से हमारे शरीर में आकार प्राप्त होता है, यानी कोशिका जो है वो हमारे शरीर को आकार प्रदान करती हैं, जो कि हमने आपको पिछली वीडियो में भी इंट्रोडक्शन में बताया था, इसकी जो है खोजकर्ता के बारे में, जनन के बारे में और क्या कहते हैं उसके बाकी जो साइज़ के बारे में हमने बताया था। तो वहाँ पर हमने आपको ये भी बताया था कि ये हमारे शरीर को एक आकार भी प्रदान करती हैं। उसमें पोषण तत्व जो है ले लेकर ऊर्जा, उसका ऊर्जा उसको ऊर्जा और दूसरे पदार्थों में परिवर्तन करती हैं। यानी कोशिकाएँ जो होती हैं वो हमें ऊर्जा शक्ति प्रदान करने का कार्य भी करती हैं। संरचना, स्ट्रक्चर ऑफ the cell. अब यहाँ पर जो है हम सेल के स्ट्रक्चर्स के बारे में जानेंगे। कोशिका की विभिन्न संरचनाएं संरचनात्मक संरचनात्मक घटक होते हैं जो शरीर में जान बनाए रखने में सहायक हैं, जिसको कोशिकांग कहते हैं। अब यहाँ पर आप समझिए, कोशिका की जो संरचना होती है उसके क्या होती है, संरचना जो होती है आपकी, उसके निम्न घटक होते हैं, यानी कि निम्न अवयव होते हैं और इन्हीं के थ्रू हमारे शरीर में जान भी होती है। तो यहाँ पर आप एक चीज़ समझ सकते हैं कि कोशिकाएं जो होती हैं वो क्या होती हैं, सजीव होती हैं, इसीलिए इनमें जो है विभिन्न विभिन्न तरह के कार्य भी संपन्न होते हैं। अब सजीव हैं तो जितनी भी जो है चीज़ें आपकी सजीव होंगी उन वो सब क्या होंगी, आपकी कोशिकाओं से बनी होंगी। और मैंने कोशिकाओं के बताया था कि कोशिकाएं बहुकोशिकाएं भी हो सकती हैं और एक कोशिका भी हो सकती है। एक कोशिका है तो यानी कि उनमें जो को, एक कोशिका से संपन्न होने वाले कार्य जो होंगे, जितने भी कार्य होंगे एक कोशिका से संपन्न होंगे, और बहुकोशिकाएँ हैं तो उनमें जो कार्य होंगे वो बहुकोशिकाओं द्वारा संपन्न होंगे, यानी कि हर कार्य अलग अलग कोशिका का डिसाइड होगा कि कौन सी कोशिका कौन सा कार्य करेगी। अब यहाँ पर कोशिकांग, अगर कोशिकांग की बात करें तो जो संरचना है कोशिका की, ये देखिए यहाँ पर संरचना हमने जो है आपको यहाँ पर जो चीज़ें हम आपको क्लियर करेंगे कोशिका की संरचना के बारे में वो हम फिगर से आपको क्लियर कर रहे हैं, ताकि क्योंकि फिगर से जब कोई चीज़ आप समझेंगे तो फिगर से समझने के बाद चीज़ों को समझना और भी आसान हो जाता है, वो दिमाग में आपके ज़्यादा टाइम तक क्लियर रहती हैं। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो कोशिका है, कोशिका पादप कोशिका है ये, और ये आपकी जंतु कोशिका है। पादप कोशिका और जंतु कोशिका दोनों कोशिकाओं के, क्योंकि हम यहाँ कोशिका की संरचना के बारे में बताने जा रहे हैं, तो दोनों की कोशिकाओं की संरचना के बारे में हम आपको जो मेन जो है चीज़ें आपको यहाँ पर क्लियर करेंगे। लेकिन उसके जो कोशिकांग है, यानी कि उसमें पाए जाने वाले कोशिकांग, कोशिकांग मतलब समझ लीजिए कि उसके अंदर जो अंग पाए जाते हैं उसको हम कोशिकांग कहते हैं। तो उसके बारे में हम अपनी अगली वीडियो जो हमारा इसका अगला पार्ट आएगा उसमें डिस्कस करेंगे। लेकिन यहाँ पर अभी हम सिर्फ कोशिका के जो संरचना के मेन मेन पार्ट है, यानी कि मेन भाग है पादप कोशिका में और जंतु कोशिका में पाए जाने वाले, उसके बारे में आपको बताएंगे। तो इसका जो मेन है आपका वो है कोशिका की जो संरचना होती है वो तीन मेन भागों की होती है। कोशिका जो है आपके, एक तो होता है कोशिका भित्ति, दूसरा आपका होता है कोशिका झिल्ली और तीसरा आपका हो जाएगा जो है जीव द्रव। ये तीन जो है मेन होते हैं। तो ये तीनों ही मेन चीज़ जो तीन होते हैं ये कोशिका की संरचना को बनाते हैं, यानी कि उसको एक आकार प्रदान करते हैं। तो यहाँ पर जो है किसी चीज़ को आकार प्रदान करने के लिए जो ये तीन भाग हैं, अब देखिए पादप कोशिका, पादप कोशिका जो है उसमें ये जो आकार आपको यहाँ देख दिख रहा है, ये आकार आप अपनी नग्न आंखों से नहीं देख सकते। इसके लिए आपको सूक्ष्मदर्शी यानी माइक्रोस्कोप के थ्रू ही आपको ये स्ट्रक्चर्स दिखेगा। तो ये ये जो स्ट्रक्चर्स आपको यहाँ दिखाया जा रही है ये माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर्स हैं। अब यहाँ पर जो है आपका ये कोशिका भित्ति, कोशिका भित्ति जो है ये आपकी ये बाहरी स्ट्रक्चर आपको दिख रहा होगा, ये जो है बाहरी लेयर, ये आपकी कोशिका भित्ति है, लेकिन ये जो है जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति नहीं होती है। तो ये जो है इसे हम कोशिका भित्ति को इंग्लिश में जो है आपका क्या कहते हैं, सेल वॉल बोलते हैं। ये आपकी पादप कोशिका में पाई जाती है लेकिन जंतु कोशिका में नहीं होती है। और इसके जो दूसरी लेयर होती है, दूसरा आवरण जो होता है उसको हम कोशिका झिल्ली कहते हैं, यानी कि सेल मेम्ब्रेन बोलते हैं। ये सेल मेम्ब्रेन आपकी जो है ये सेल मेम्ब्रेन है। सेल मेम्ब्रेन जो है आपकी दोनों में पाई जाएगी, जंतु कोशिका में भी पाई जाएगी और पादप कोशिका में भी पाई जाएगी। ये जो मेम्ब्रेन होती है, ये मेम्ब्रेन जो है किसी भी संरचना, कोशिका की जो संरचना होती है उसकी आउटर एरिया होता है, आउटर आवरण होता है। और ये क्या करता है, पदार्थों के जो है आवागमन यानी कि आने और जाने के जो है गतियों को नियंत्रित करता है, यानी कि किस वस्तु की कितनी मात्रा की आवश्यकता है सर वहाँ पर, उस चीज़ को वो डिसाइड करके उसे आने जाने के लिए स्थान प्रदान करता है। ये आवरण इसका काम करता है। उसके अलावा जो है आपके जो इसके कोशिकांग होते हैं, यानी कि इसके अंदर पाए जाने वाले जो कोशिकांग हैं उनको भी सुरक्षित रखने का कार्य ये जो है आपका करती है कोशिका झिल्ली। नेक्स्ट है आपका इसमें रितिका। रितिका यानी कि वैक्यूल्स। वैक्यूल्स जो होते हैं पादप कोशिकाओं में बहुत बड़े वैक्यूल्स पाए जाते हैं। एक वैक्यूल्स होता है लेकिन उसका आकार क्या होता है, बड़ा होता है। लेकिन इसमें जो वैक्यूल्स पाए जाएंगे वो क्या होंगे आपके, एक नहीं एक से अधिक कई वैक्यूल्स होते हैं, यानी रितिकाएँ होती हैं और उनका आकार क्या होता है, छोटा होता है। इन वैक्यूल्स के अंदर जल भरा होता है। नेक्स्ट है आपका केंद्रक। केंद्रक जो है दोनों में पाया जाएगा, जंतु कोशिका में भी और पादप कोशिका में भी। फिर है आपका कोशिका द्रव। कोशिका द्रव इस जो है आपका ये है, ये जो पाए जाने वाला द्रव दिख रहा है आपका, ये है आपका कोशिका द्रव। ये जंतु में पाया जाने वाला कोशिका द्रव है, ये पादपों में पाया जाने वाला द्रव है। इसी कोशिका द्रव, जिस कोशिका द्रव जो होता है इसको हम जीव द्रव भी बोलते हैं। जीव द्रव यानी कि प्रोटोप्लाज्म। प्रोटोप्लाज्म जो होता है इसी प्रोटोप्लाज्म के अंदर जंतु में या पादप में जो भी कोशिकांग पाए जाते हैं, यानी कोशिका के जितने भी अंग हैं वो सारे इसी जो है आपके जीव द्रव में रहते हैं। तो ये आपका जो है कोशिका का स्ट्रक्चर है, जिसमें कॉमन चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। अब इसके अंदर पाए जाने वाले जो कोशिका के भाग हैं यानी कोशिकांग हैं, उसके बारे में हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thank you.